Yes, hello everyone, good evening all of you and welcome to the Global World Academy. चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करें। सेशन में आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने जा रहे हैं NCERT class 7 को। साइंस की क्लास आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग जो MCQs डिस्कस कर रहे थे उसी सीरीज़ को आज हम लोग यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। और आज का हमारा टारगेट होगा चैप्टर नंबर 14, जिसका नाम है विद्युत धारा और इसके प्रभाव, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी को। और नेक्स्ट हमारा चैप्टर है लाइट, इसको हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं। ओके, सो इसमें जितने भी MCQs पूछे जाएंगे वो आज के सेशन में आपके कंप्लीट हो जाएंगे। सो जितने भी स्टूडेंट न्यू हैं चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, ताकि रेगुलर बेसिस पर आपको वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। और जल्दी आपका एग्जाम का नोटिफिकेशन भी आने वाला है, न्यूज़पेपर में आ चुका है, उस पर भी एक वीडियो है, ज़रूर से आप उसे भी विजिट कर लीजिएगा और उसी के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। ठीक है, वॉइस वगैरह सब कुछ ठीक है, स्क्रीन अच्छे से डिस्प्ले हो रहा है। चैप्टर नंबर 14 है electric current and its effect. ठीक है, विद्युत धारा के बारे में ही हम लोग डिस्कस करेंगे, सेम एज इट इज़ जैसा कि क्लास सिक्स्थ में हम लोगों ने किया था। सो क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन पर है। जब तांबे के तार ए बी से विद्युत धारा प्रवाहित होती है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, ये सर्किट अरेंजमेंट आपको दिखा रखा है, तो तार के साथ क्या होगा? इसमें से एक आंसर आपको बताना है। इसके पास रखी हुई चुंबकीय सुई विक्षेपित हो जाती है, मतलब उसमें मूवमेंट हो जाता है, हल्की सी गति हो जाती है। लाल गर्म हो जाता है, तार के बारे में पूछा हुआ है कि तार के साथ क्या होगा, वो लाल गर्म हो जाएगा। बिजली का झटका करंट आपको लगेगा या फ्यूज़ की तरह वो व्यवहार करेगा। देखो इन चारों में से जो चीज़ आपको सबसे करेक्ट लग रही है वो आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो जब तांबे के तार ए बी से विद्युत धारा का प्रवाह किया जाएगा तो हम लोग ये मानते हैं कि जब भी इलेक्ट्रिसिटी या करंट फ्लो होता है तो कहीं ना कहीं वो मैग्नेटिक फील्ड वहाँ पर जनरेट हो जाती है। तो हम लोग ये बोल सकते हैं क्या कि इसका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा कि इसके पास रखी हुई चुंबकीय से, अ, सुई जो है, है ना, चुंबकीय क्षेत्र वहाँ पर उत्पन्न हो जाएगा और कुंडली में जो चुंबकीय सुई रखी हुई है वो विक्षेपित हो जाएगी। ठीक है, क्लियर है। एक वैलिड आंसर बताना था, तो इन चारों में से अगर अपन वैलिड देखें कि विद्युत धारा प्रवाहित होने पर क्या होगा, तो उसके अंदर अगर कोई चुंबकीय सुई रखी हुई होगी तो वो उसके स्थान से विक्षेपित हो जाएगी, मूव करवाएगी, जो कि दिखाता है कि उसके अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो चुकी है। नाउ क्वेश्चन नंबर 2 आपकी स्क्रीन पर है, वह कथन चुने जो विद्युत फ्यूज के मामले में सही नहीं है। फ्यूज को लेकर कौन सा कथन सही नहीं है? सभी भवनों के विद्युत सर्किट में फ्यूज लगाए जाते हैं। विद्युत परिपथ के माध्यम से सुरक्षित रूप से प्रवाहित होने वाली धारा की एक अधिकतम सीमा होती है। अधिकतम मतलब मैक्सिमम लिमिट होती है कि उससे ज़्यादा जो है आप, अ, करंट लोगे तो उससे खतरा बढ़ सकता है। इस तरीके से विद्युत परिपथ में सुरक्षित रूप से प्रवाहित होने वाली धारा की एक न्यूनतम सीमा होती है। यदि किसी सर्किट में उचित फ्यूज़ डालना है तो यदि करंट सुरक्षित सीमा से अधिक होगा तो वो उड़ जाएगा, कौन फ्यूज़ उड़ जाएगा। ठीक है, अब अपन को बताना है कि जो नेगेटिव है वो अपना आंसर होगा। क्या आंसर यहाँ पर करेक्ट हो सकता है? अपने अपने आंसर कमेंट करते जाइएगा।
देखो, सबसे पहली चीज़ अगर ऑप्शन वाइज अपन बात करें तो सभी भवनों में विद्युत सर्किट जो अपने फ्यूज़ लगाए जाते हैं, विद्युत सर्किट में फ्यूज़ लगाए जाते हैं, बिल्कुल लगाए जाते हैं। विद्युत परिपथ में जो प्रवाहित होने की धारा की मैक्सिमम लिमिट होती है कि अपन देखते हैं ना टू ट्वेंटी वोल्ट फिफ्टी हर्ट्ज इससे ज़्यादा नहीं मिलती, तो ये मैक्सिमम लिमिट है हमारे इधर देश की, ठीक है। सबकी थोड़ी थोड़ी ऊपर नीचे कंट्री वाइज अलग अलग होती है। विद्युत परिपथ में सुरक्षित रूप से प्रवाहित होने वाली धारा की एक न्यूनतम सीमा, मिनिमम तो कोई लिमिट नहीं होती, मैक्सिमम लिमिट होती है। हमको क्या बताना था, गलत बताना था। तो अगर हम लोग देखें कि इसमें से गलत क्या है तो ये चीज़ गलत है, तो यही अपना आंसर हो जाएगा। डी वाला भी देख लो, अगर करंट ज़्यादा आ रहा है तो डेफिनेटली फ्यूज़ का कार्य यही होता है, है ना, लो मेल्टिंग पॉइंट उसका होता है, तो जैसे ही ज़्यादा करंट आया तो वो सर्किट क्या हो जाएगा, वहाँ से ब्रेक हो जाएगा, जो फ्यूज़ का तार है वो बीच में से टूट जाएगा और करंट फ्लो होना बंद हो जाएगा और हमारे जितने भी डिवाइसेज है वो सुरक्षित हो जाएंगे। तो हम लोग ये कह सकते हैं इसको देखकर कि विद्युत फ्यूज़ के मामले में कौन सा कथन सही नहीं है, तो सी वाला कथन सही नहीं है, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, समझ में आया था क्वेश्चन, आपको समझ में आया था क्या कहने की ये कोशिश कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखिएगा। चित्र में दिखाए गए अनुसार तीन बल्ब ए बी सी एक परिपथ में जुड़े हुए हैं। जब स्विच चालू किया जाएगा तो क्या होगा? चार स्टेटमेंट, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तीन बल्ब जो है इनको सीरीज में जोड़ रखा है, तीन सेल यहाँ पर लगा रखे हैं और स्विच ऑन करने के लिए जैसे ही मैं इस पिन को इस वायर से कनेक्ट करूँगी, दैट मीन्स एक तरीके से मैंने स्विच ऑन कर दिया। ठीक है, स्विच की तरह ही कार्य करेगा क्योंकि ये जो पिन है, है ना, ये क्या कर रही है, सर्किट को कंप्लीट कर रही है। तो पहला ऑप्शन है बल्ब सी पहले चमकेगा, दूसरा बोल रहा है बल्ब बी और सी एक साथ चमकेंगे और बल्ब ए कुछ समय बाद चमकेगा। सभी बल्ब ए बी सी एक साथ चमकेंगे, बल्ब ए बी और सी क्रम से चमकेंगे, मतलब पहले ए फिर बी और फिर सी। देखो अब जैसे ही आप स्विच ऑन करोगे, और आपके घर में भी जैसे हम लोग डेकोरेशन के लिए लगाते हैं ना, एक सीरीज़ में लाइट लगाते हैं, एक सीरीज़ पूरी लगाते हैं, दिवाली के समय पे भी हम लोग लगाते हैं, तो ऐसा नहीं होता कि एक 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 करके चल रही है, वो तीनों क्या करती है एक साथ चलती है। ठीक है, तो हम लोग ये बोल सकते हैं यहाँ पर जो हमारा आंसर होगा, जैसे ही सर्किट पूरा हो जाएगा, जैसे ही वो पिन उस वाले वायर से जाकर जुड़ेगी, सारे बल्ब एक साथ चमकने लगेंगे, क्योंकि करंट के प्रवाह में कोई समय अंतराल यहाँ पर नहीं होगा, सबको सेम वैल्यू में करंट मिलेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। जब एक स्विच बंद स्थिति में होता है, मतलब अगर हमने स्विच ऑफ कर रखा है तो क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर करेक्ट हो सकती है। सबसे पहला ऑप्शन, सेल के सकारात्मक टर्मिनल से शुरू होने वाला सर्किट स्विच पर रुक जाएगा। स्विच बंद है, स्विच ऑफ है, मान लो अभी आपने फ़ैन ऑफ कर रखा है, ठीक है, फ़ैन तो अभी आई आई डोंट थिंक सो किसी ने चला रखा होगा, ठीक है, तो देखो अभी सबका फ़ैन ऑफ है, तो सेल के सकारात्मक टर्मिनल मतलब उस सेल का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उससे शुरू होने वाला सर्किट स्विच पर आकर रुक जाएगा। सर्किट ओपन है, इसमें कोई करंट प्रवाहित नहीं हो रहा है, या कुछ समय बाद उसमें करंट प्रवाहित होने लग जाएगा, मतलब कुछ समय बाद, मतलब स्विच ऑफ है तो ऑटोमेटिक करंट फ्लो होने लग जाएगा। हमको क्या बताना है, इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, सही उत्तर का संयोजन चुनना है। तो इसमें अपन ये नहीं बोल सकते, अगर मैं पहले स्टेटमेंट की बात करूँ तो इसमें अपन ये नहीं कह सकते ना कि कौन पॉजिटिव है और कौन नेगेटिव है, राइट। तो ये वाली चीज़ तो गलत हो गई मेरी, पहली वाली चीज़ तो गलत हो गई कि सेल के सकारात्मक टर्मिनल से शुरू होने वाला सर्किट स्विच पर आकर रुक जाएगा। हमें नहीं पता पॉजिटिव नेगेटिव है ना, तो ये वाला कंसेप्ट यहाँ पर काम नहीं करेगा। अभी सर्किट ओपन है क्योंकि स्विच ऑफ है, जैसे अभी वो पिन वहाँ पर खुली हुई थी, जैसे इस पिन का ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से से जुड़ेगा तो पिन हो जाएगी और स्विच ऑन हो जाएगा। सर्किट खुला है ये बात बिल्कुल सही है, इसमें कोई करंट प्रवाहित नहीं हो रहा ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन ये वाली चीज़ गलत है, ठीक है। तो अगर कोई मुझसे पूछे कि कौन-कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है तो दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट करेक्ट ये कहाँ पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी के अंदर लिखा हुआ है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। इलेक्ट्रिक गैजेट उपकरण सर्किट का उपयोग करते समय निम्नलिखित में से कौन सी सावधानी बरतने की ज़रूरत है। जब भी आप कोई इलेक्ट्रिक गैजेट उपकरण या कोई भी सर्किट यूज़ करते हैं, है ना, तो कौन सी सावधानी, मतलब किस चीज़ का ध्यान आपको नहीं रखना है। अगेन आपको यहाँ पर क्या बताना है, नेगेटिव चीज़ बतानी है। चलो चार ऑप्शन पढ़ो और आंसर करो, क्या आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा। पढ़ लिए चार ऑप्शन। देखो पहला स्टेटमेंट तो क्या बोल रहा है, हमें कभी भी मेन से जुड़े बिजली के बल्ब को नहीं छूना चाहिए, है ना, मतलब हमें कभी भी बिजली के बल्ब को नहीं छूना चाहिए। दूसरा, हमें कभी भी मेन या जनरेटर या इन्वर्टर से विद्युत आपूर्ति का प्रयोग नहीं करना चाहिए। हमें फ्यूज़ के स्थान पर कभी भी किसी तार या धातु की पट्टी का उपयोग नहीं करना चाहिए। हमें कभी भी स्विच ऑन स्थिति में नहीं रखना चाहिए। अब आप मुझे बताओ कि ऑप्शन नंबर डी जो बोल रहा है हमें कभी भी स्विच ऑन नहीं करना चाहिए, तो अगर हमको स्विच ऑन करने ही नहीं दे रहे हो तो हम लोग लाइट बल्ब वगैरह क्यों लगा रहे हैं? मतलब हम लोग लगा इसलिए रहे कि सर्किट कंप्लीट और हमारे घर में रोशनी हो, फैन चले, ट्यूबलाइट चले, लाइट चले या जितने भी उपकरण हैं, है ना, उसको चलाने के लिए ही तो हम लोग स्विच ऑन या ऑफ करते हैं, ठीक है। तो ये वाली चीज़ कि हमें कभी भी स्विच ऑन नहीं करना चाहिए, ये अपने आप में क्या हो गई, गलत हो गई। तो यही क्या हो जाएगा, आपका आंसर भी हो जाएगा कि किस चीज़ की आवश्यकता नहीं है, तो हमें विकल्प डी की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, कि हमें कभी भी स्विच ऑन स्थिति में नहीं रखना चाहिए, ये वाली चीज़ नेगेटिव हो जाएगी, बाकी सारी चीज़ें सही रहेगी। डन। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिएगा, साथ के साथ कुछ वन लाइनर भी करते हुए चलते हैं। प्रत्येक के लिए दो दो विद्युत उपकरणों के नाम लिखिए। विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के लिए, है ना, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव अगर हमको देखना है, जहाँ पर अ, हीटिंग से या टेम्परेचर राइज होने से चीज़ें काम करती हो, जैसे गीज़र हो गया, है ना, तो गीज़र में भी रॉड लगी हुई रहती है, रूम हीटर हो गया उसमें भी रॉड लगी हुई रहती है, रॉड गर्म होती है तो वो क्या करती है, हीट को रिलीज़ करती है, तो ये तापीय प्रभाव हो गया। और चुंबकीय प्रभाव की बात करें तो विद्युत घंटी चुंबकीय प्रभाव पर भारी चुंबकीय सामग्री को उठाने के लिए जो क्रेन होती है वो भी चुंबकीय इफेक्ट के ऊपर ही यहाँ पर काम करती है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हो गई। अगला क्वेश्चन देखना, दो क्वेश्चन आपके सामने हैं, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। जब हम उपयोग में नहीं होते तो हम प्लग पिन छेद जो बच्चों की पहुंच के बहुत भीतर होती है उनके सेलो टेप या प्लास्टिक कवर से ढक देते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि स्विच बोर्ड है उसमें कई सारे प्लग दे रखे हैं, थ्री पिन दे रखा है, है ना, एक पावर पिन दे रखा है, एक आपके चार्जर के लिए पिन दे रखे हैं। तो जब बच्चे, छोटे बच्चों की पहुँच के पास होते हैं या बच्चे उन पर टच कर लेते हैं तो उनको हम लोग सेलो टेप से कवर क्यों करते हैं, क्योंकि उनमें क्या होता है, करंट फ्लो हो रहा होता है, ऑल टाइम उसमें करंट फ्लो हो रहा होता है। तो इससे बचाने के लिए बच्चों को उनके ऊपर क्या किया जाता है, या तो हम लोग सेलो टेप लगा देते हैं या फिर प्लास्टिक के कवर आते हैं उसके ऊपर लगाने के, तो उसी को प्लास्टिक की कैप से ढक दिया जाता है, ठीक है, क्योंकि इससे करंट का झटका लग सकता है। आपने भी किया होगा, इवन ये चीज़ें कई बार होती है कि हम लोग जैसे दिवाली के समय में जो है पूरे घर की साफ़ सफाई कर रहे होते हैं, दीवार वगैरह क्लीन कर रहे होते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, स्विच बोर्ड वगैरह को भी क्लीन करते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा गंदगी और बैक्टीरिया आपको स्विच बोर्ड पर ही मिलेंगे, क्योंकि एक दिन में आप हज़ार बार स्विच बोर्ड को स्विच ऑन करते हैं, स्विच ऑफ करते हैं, ठीक है, तो वो ज़्यादा गंदा दिखता है। जब उसको क्लीन करते हैं और गलती से भी आपका हाथ उसके आसपास चला जाता है और यदि हाथ गीला है तो डेफिनेटली आपको करंट का झटका लगता है, ठीक है, तो ये चीज़ कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट को देखिएगा, बूझो ने एक लोहे के पेच पर तार के पचास फेरे लपेटकर एक विद्युत चुंबक बनाया। बूझो ने ये कार्य किया कि उसने पचास फेरे लिए और पहेली ने ऐसे ही एक लोहे के पेच पर सौ फेरे घुमाकर एक विद्युतीय चुंबक बनाया। कौन सा विद्युत चुंबक अधिक पिनों को आकर्षित करेगा? देखो सिंपल सा कंसेप्ट है, जिसमें ज़्यादा फेरे होंगे उतना ही जो है चुंबकीय क्षेत्र को या चुंबकीय पिनों को वो आकर्षित करेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहेली वाला, कि पहेली का विद्युत चुंबक अधिक पिनों को आकर्षित करेगा क्योंकि इसमें तार के घुमावों की संख्या अधिक है और इस प्रकार यह अधिक विद्युत चुंबक यहाँ पर बना पाएगा, ठीक है, डन यहाँ तक। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ये चीज़ें क्लियर है आपको सारी? नाउ क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर है। विद्युत फ्यूज़ बनाने में चालक तार के किस गुण का उपयोग किया जाता है? अगर आप फ्यूज़ बना रहे हो, फ्यूज़ वायर बना रहे हो, है ना, तो हमें क्या क्वालिटी उसके अंदर चाहिएगी? सबसे पहला जो फ्यूज़ वायर होगा उसका मेल्टिंग पॉइंट लो होना चाहिए। निम्न गलनांक वह गुणांक होता है जो विद्युत फ्यूज़ बनाने में उपयोगी होता है। यदि तार में बड़ी मात्रा में धारा प्रवाहित की जाए तो तार पिघल जाएगा और सर्किट यहाँ पर ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोगों को क्या चाहिए, विद्युत फ्यूज़ बनाने में निम्न गलनांक वाला जिसका मेल्टिंग पॉइंट लो होगा उस टाइप का तार हमको यहाँ पर चाहिएगा। नाउ क्वेश्चन नंबर टेन आपकी स्क्रीन पर है। पहेली के कमरे में नाइट लैंप नहीं है, ठीक है। रात में उसने अपने कमरे के बल्ब को तौलिए से ढक दिया ताकि हल्की रोशनी आए। क्या उसने सही कदम उठाया? मतलब आप सोचो पहेली ने किया क्या, कितनी बड़ी गलती करी उसने कि उसके पास छोटी रोशनी वाला कोई बल्ब है नहीं, तो उसने क्या सोचा कि ठीक है ये जो बड़ा बल्ब है इसके ऊपर मैं एक टावेल डाल देती हूँ या फिर एक नैपकिन डाल देती हूँ जिससे मेरे मुँह पे रोशनी नहीं आएगी। बट ये सरासर उसकी एक गलती है, क्योंकि बल्ब क्या होता है, गर्म हो जाएगा, कुछ ही समय में वो गर्म हो जाएगा और उस गर्माहट की वजह से जो नैपकिन, जो टावल उसने उसके ऊपर डाला है वो जल सकता है, है ना। साथ ही इससे विद्युत ऊर्जा की भी बर्बादी होगी और गर्मी उत्पन्न होने के कारण वो तौलिया भी जल सकता है, ठीक है। तो ये पहेली ने एक गलती करी है। नाउ क्वेश्चन नंबर 11, बिजली के बल्बों की तुलना में जो कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैंप यानी कि जो सी एफ एल होती है इसको प्रायोरिटी क्यों दी जाती है? क्योंकि सी एफ एल तापदीप्त जो बल्ब होते हैं, जो अपन ने आपने देखा है कि जो फिलिप्स वगैरह के जो बल्ब आते हैं, है ना, ये बहुत ही ज़्यादा बिजली की बर्बादी करते हैं, मतलब इनको बहुत ही ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होती है। एक बल्ब में तो आप तीन सी एफ एल यहाँ पर जला लोगे, इतनी ज़्यादा इनको बिजली चाहिए होती है। तो ये जस्ट एक बिजली की बर्बादी है, ठीक है। तो इसकी जगह कई सारे हमारे पास ऑप्शंस होते हैं जिनका हम लोग यहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब कुछ फिल इन द ब्लैंक्स है, इनका आंसर करिएगा। हमारा शरीर बिजली का क्या होता है? कंडक्टर यानी कि सुचालक होता है। अगर आप हल्का सा भी आपका पानी, मतलब आप पेड़ पानी में खड़े हुए हैं, पेड़ पानी में है और आप स्विच ऑन करेंगे तो हल्का सा आपको बिजली का झटका लगेगा। दैट मीन्स आपका बॉडी जो है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। एक विद्युत सेल बिजली का उत्पादन करता है, ठीक है। बिजली का उत्पादन कैसे करता है? थ्रू केमिकल्स करता है। सेल में क्या होती है? रासायनिक ऊर्जा होती है जो किसको कन्वर्ट कर देता है? रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो ये वाली चीज़ हो गई। विद्युत परिपथ में एक फ्यूज़ जो है एक सुरक्षित उपकरण होता है जो हमारे जितने भी घर के डिवाइसेस हैं उनको हाई करंट हाई वोल्टेज से बचाता है, ठीक है। दो और सेल्स के संयोजन को, दो सेल के संयोजन को यानी कि दो बैटरी आपने लगा रखी है उनके संयोजन को क्या कहा जाएगा? दो सेल्स का जो संयोजन है उसको यहाँ पर कहा जाता है बैटरी। दो या दो से अधिक सेल का जो संयोजन है, इसने कोशिका लिखा है सेल को, ठीक है, कोई बात नहीं। तो सेल का संयोजन क्या कहलाता है? बैटरी कहलाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। चलिए ये तो हो गया अपना चैप्टर नंबर 16 कंप्लीट। अब हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट चैप्टर लाइट की तरफ मूव करेंगे। लाइट चैप्टर को पढ़ते हैं, प्रकाश ये चैप्टर रहेगा। तो इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें रहेगी? एक तो अपन वो जो करते हैं अवतल लेंस, उत्तल लेंस, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे और काफ़ी इंटरेस्टिंग एमसीक्यूज़ यहाँ पर आपसे पूछे गए हैं जो पूरे के पूरे इन चार टेबल के ऊपर बेस्ड हैं, ठीक है। चलिए तो मैं आपको एक आध क्वेश्चन थ्योरी करवा देती हूँ, चारों टेबल अपन एक बार डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद अपन इसके एमसीक्यूज स्टार्ट करेंगे। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, मान लीजिए हम लोग किसी दूर स्थित पेड़ पर वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त करना चाहते हैं, दो संभावित तरीकों की व्याख्या करिए जिनके माध्यम से आप ये कर सकते हैं। दो संभावित तरीके, अब या तो अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण का एक हो जाएगा, अवतल लेंस उत्तल लेंस में से एक हो जाएगा, या दोनों भी हो सकते हैं। मतलब आप क्या सोच रहे हो, क्वेश्चन ने क्या पूछा है कि हम लोग जो है उस पेड़ का जो है वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त करना चाहते हैं, मतलब मैं उस पेड़ को रियल में देखना चाहती हूँ, है ना, उसका वास्तविक प्रतिबिंब चाहती हूँ, तो मैं यहाँ पर किस तरीके से वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त कर सकती हूँ? दो तरीके से हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। एक तो मैं कर सकती हूँ अवतल दर्पण का प्रयोग, ठीक है, ताकि मुझे उसका रियल इमेज यहाँ पर और सेम साइज़ का इमेज यहाँ पर मिल जाएगा। तो अवतल दर्पण पर अगर मैं वस्तु को टू एफ पर रखूँ तो मुझे उसका वास्तविक छवि मिल जाएगा। और दूसरा मैं यहाँ पर जो अपना कॉन्वेक्स लेंस होता है, उत्तल लेंस होता है, उसका भी प्रयोग कर सकती हूँ, है ना। टू एफ बिंदु से परे आप कहीं पर भी रखेंगे तो आपको वास्तविक छवि यहाँ पर उसकी प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। अगर कोई कन्फ्यूजन है, दो चीज़ें समझ में आ गई, अवतल दर्पण और उत्तल लेंस वाला। अब आप क्या करिए, इसको मैं आपको इसके थ्रू समझाती हूँ। अभी हम लोग वन बाय वन करके चार चीज़ें पढ़ेंगे और आगे आने वाले आठ क्वेश्चन जो कि MCQ पैटर्न पर बेस्ड है, आठों क्वेश्चन का जो आंसर है इन चारों टेबल के थ्रू आएगा। अगर अभी पॉसिबल है तो आप इस वीडियो को रोक दीजिए अभी और इसको नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि स्क्रीनशॉट भी लोगे तो आप फ़ोन में लोगे, ठीक है। उससे क्या दिक्कत आएगी कि बार-बार आपको फ़ोन को, क्वेश्चन को रोक रोक के फ़ोन में चेंज करना पड़ेगा। तो अगर पॉसिबल है, और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था क्लास सिक्स में कि आप क्या करिए, शॉर्ट नोट्स बना लीजिए। तो इन चारों टेबल का अगर आपने शॉर्ट नोट्स बना रखा है तो वो नोट्स लेकर बैठ जाइए और फिर आप आंसर करिएगा, ठीक है। चलो मैं यहाँ उत्तल लेंस से स्टार्ट कर रही हूँ। उत्तल लेंस में अगर वस्तु को आप टू एफ से परे, टू एफ से पहले मतलब अनंत पर कहीं पर भी वस्तु को रखेंगे तो प्रतिबिंब एफ और टू एफ के बीच में बनेगा, छोटा बनेगा, वास्तविक और उल्टा बनेगा, ठीक है। अनंत पर रखोगे, अनंत पर वस्तु को रखा हुआ है तो फोकस पर प्रतिबिंब बनेगा, अत्यधिक छोटा वास्तविक उल्टा बनेगा। इसी तरीके से अगर वस्तु को टू एफ पर रखा हुआ है तो प्रतिबिंब टू एफ पर ही बनेगा, वस्तु के बराबर वास्तविक और उल्टा। तो उत्तल लेंस में एक ही सिचुएशन ऐसी होती है जब वस्तु को टू एफ पर रखते हैं तो प्रतिबिंब उसी साइज का वास्तविक और उल्टा मिलता है। फिर जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे, एफ और टू एफ के बीच में आते जाएंगे तो प्रतिबिंब क्या होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा। ये भी चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि उत्तल लेंस में प्रतिबिंब जब वस्तु के और हम लोग बोलते हैं कि उसके बीच की वक्रता केंद्र के बीच की दूरी जैसे जैसे कम होती जाती है तो प्रतिबिंब क्या होते जाते हैं, बड़े होते जाते हैं। जैसे आप देख रहे हैं एफ और टू एफ के बीच में एफ पर फोकस और प्रकाशिक केंद्र जो होता है ओ, इसके बीच में जैसे जैसे वस्तु पास आती जाती है प्रतिबिंब क्या होता जाता है, बड़ा होता जाता है। तो अगर आप देखें कि स्टार्टिंग की सारी जो सिचुएशन इन सब में वास्तविक जो प्रतिबिंब है वास्तविक बन रहा है, उल्टा बन रहा है, लेकिन लास्ट वाली जो सिचुएशन है जब बहुत ही वस्तु जो है प्रकाशिक केंद्र ओ के बहुत ही पास आ चुकी है, उस स्थिति में जो प्रतिबिंब बनता है वो आभासी और सीधा बनता है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रहेगी। आगे वाली टेबल बताऊं, आगे वाली टेबल में क्या है, चलिए एक बार और आप चाहें तो देख लीजिए, फिर जल्दी से आगे बढ़ जाते हैं।
चलिए अब मैं बात कर रही हूँ यहाँ पर अवतल लेंस की। अवतल लेंस में देखो दो ही सिचुएशन होती है। एक तो वस्तु अगर अनंत पर रखी हुई है तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, फोकस पर। कैसा बनेगा, बहुत छोटा बनेगा, आभासी और सीधा बनेगा। अनंत और प्रकाशिक केंद्र के बीच में आप कहीं पर भी वस्तु को रखो, है ना, तो ये प्रतिबिंब जो है हमेशा छोटा बनेगा, आभासी और सीधा बनेगा। तो अवतल लेंस में केवल और केवल आपको ये ध्यान रखना है कि प्रतिबिंब एक तो अनंत पर होता है, अत्यधिक छोटा बनता है, डॉट साइज का बनता है, आभासी सीधा बनता है। और अनंत और प्रकाशिक केंद्र मतलब एफ और ओ के बीच में आप कहीं पर भी वस्तु को रखिए तो हमेशा प्रतिबिंब छोटा बनेगा, आभासी और सीधा ही बनेगा। ठीक है, अब इसमें जो दिक्कत आती है, कॉन्वेक्स मिरर भी बिल्कुल सिमिलर ही है, दो ही चीज़ें याद रखनी है, जैसे कि आपने अभी अवतल के लिए याद रखा था, अब की बार ये चीज़ आपको उत्तल दर्पण के लिए याद रखनी है। ठीक है, अभी आप इसके क्वेश्चन करेंगे तब आपको क्लियर होगा कि ये जो चारों टेबल्स है ये कितनी इंपॉर्टेंट है। अगर मैं यहाँ पर उत्तल दर्पण की बात करूँ, है ना, तो यहाँ पर आप कहीं भी प्रकाशिक केंद्र और इन्फिनिटी के बीच में कहीं पर भी वस्तु को रखें तो प्रतिबिंब जो है पी और एफ के बीच में कहीं पर भी बन जाएगा। ठीक है, पी मतलब प्रकाशिक केंद्र और एफ के बीच में कहीं पर भी बन जाएगा। हमेशा प्रतिबिंब छोटा, आभासी और सीधा बनेगा। क्या ध्यान रखना है, प्रतिबिंब हमेशा छोटा बनेगा वस्तु से, आभासी बनेगा और सीधा बनेगा। इसमें कभी भी आपको उत्तल दर्पण में कभी भी आपको वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त नहीं होगा। और अगर वस्तु को अनंत पर रखा हुआ है, है ना, तो ये कहाँ पर बनेगा, पर्दे के पीछे आपको प्राप्त होगा। और यहाँ पर भी वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो छोटा बनेगा, आभासी बनेगा और सीधा बनेगा। ठीक है, बहुत ही छोटा, आभासी और सीधा बनेगा। एक और, और चीज़ आप इसके अंदर देखें कि अगर मैं यहाँ पर वस्तु को उत्तल दर्पण की बात करूँ तो इसमें छह अलग-अलग सिचुएशंस होती है। अनंत पर रखोगे प्रतिबिंब फोकस पर बनेगा, अत्यधिक छोटा, वास्तविक उल्टा। इसमें आप देखेंगे कि जैसे अपन ने उसके लिए देखा था, जो हमने फर्स्ट वाला जो डायग्राम देखा था उत्तल लेंस के लिए, उत्तल लेंस और अवतल दर्पण की चीज़ें हमेशा बड़ी होती है, बड़ी इन द सेंस की इनकी जो टेबल है वो बड़ी है, मतलब कई सारी सिचुएशंस यहाँ पर क्रिएट होती है। किसकी, उत्तल लेंस और अवतल दर्पण की। तो पहले अनंत पर वस्तु को रखा, फिर वक्रता केंद्र से परे वस्तु को रखा, फिर हमने वक्रता केंद्र पर रखा। तो वक्रता केंद्र पर सेम साइज का प्राप्त होता है। वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में रखोगे वास्तविक उल्टा ही बनेगा, फोकस पर रखोगे तो भी वास्तविक और उल्टा बनेगा, फोकस और ध्रुव के बीच में वस्तु को रखोगे तो आभासी और सीधा प्रतिबिंब आपको यहाँ पर प्राप्त होगा। ठीक है, ये वाली चीज़ हो गई। अब इसके क्वेश्चंस हम लोग स्टार्ट करते हैं तो आपको आइडिया लगेगा, बीच बीच में मैं आपको टेबल भी दिखाती रहूँगी। ठीक है, एक क्वेश्चन देखो, यह देखा गया है कि जब किसी वस्तु और लेंस के बीच की दूरी कम हो जाती है तो छवि का आकार बढ़ जाता है। तो ऐसा कौन से लेंस में होता है? अवतल लेंस, देखो लेंस पूछा है तो दो चीज़ें हो गई, या तो अवतल होगा या उत्तल होगा, कॉन्वेक्स या कॉन्केव दोनों में से एक होगा।
तो जैसे जैसे मान लो कोई भी एक लेंस हो गया, अवतल हो गया या फिर उत्तल, कोई भी लेंस हमारे पास कॉनकेव कॉन्वेक्स कोई भी लेंस हो गया, तो जैसे जैसे वस्तु जो है पास आती जा रही है तो उसका जो प्रतिबिंब है उसका आकार बढ़ता जा रहा है। तो ये किसकी बात यहाँ पर कर रहा होगा, उत्तल लेंस की बात कर रहा होगा, है ना। उत्तल लेंस में हमने कई सारी चीज़ें देखी थी कि जैसे ही वो टू एफ पर आता है तो सेम साइज़ का बन जाता है, और टू एफ से जो है प्रकाशिक केंद्र ओ के जैसे जैसे पास आता जाएगा प्रतिबिंब का साइज़ क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया कि लेंस कौन सा है, कॉन्वेक्स लेंस है। यदि आप वस्तु और लेंस के बीच की दूरी को कम करते जाते हैं, मतलब और उनको क्या कर रहे हैं आप लोग पास आते लाते जा रहे हैं, तो आप फिर भी स्क्रीन पर छवि प्राप्त कर पाएंगे कि अगर आप एक सिचुएशन ऐसी आती कि बहुत पास लेकर आ गए तो उस बीच में क्या होगा कि आपको प्रतिबिंब वास्तविक ना प्राप्त होते हुए आभासी प्रतिबिंब आपको प्राप्त होगा। नहीं, यदि वस्तु और लेंस के बीच की दूरी फोकस लंबाई से कम है, मतलब फोकस से भी आप आगे लेकर चले गए हो, जैसे कि अगर मैं एक, एक डायग्राम बनाकर बताऊं, ये फोकस पॉइंट था, है ना, ये इसकी डबल डिस्टेंस पर टू एफ था, यहाँ पर मेरा एफ हो गया, ठीक है, और ये मेरा अपना उत्तल लेंस हो गया, ये अपना प्रकाशिक केंद्र ओ हो गया। अब मैंने वस्तु को यहाँ कहीं बीच में रखा हुआ है, है ना, तो अब इसका जो प्रतिबिंब प्राप्त होगा वो मुझे आभासी प्राप्त होगा, वास्तविक ना मिलते हुए आभासी प्राप्त होगा और पर्दे के पीछे वो प्राप्त होगा, है ना। तो ये वाली चीज़ हो गई, ठीक है, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये लास्ट वाली सिचुएशन, आभासी और सीधा। और पहला वाला था कि वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब मिलेगा, तो अगर आप वस्तु को एफ और टू एफ के बीच में या फोकस पर रखेंगे तो हमेशा वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब आपको प्राप्त होगा, मतलब जैसे जैसे आप प्रकाशिक केंद्र के पास आते जाएंगे बड़ा प्रतिबिंब आपको मिलता जाएगा, ठीक है। आपको तीन प्रकार के दर्पण दिए हुए हैं, उनमें से प्रत्येक की पहचान करना है। देखो आपको आपको तीन दर्पण दे रखे हैं, तीन दर्पण कौन कौन हो गए, अवतल दर्पण हो गया, उत्तल दर्पण हो गया और बचा हुआ समतल दर्पण हो गया। समतल दर्पण में छवि हमेशा आभासी, सीधी और वस्तु के आकार के समान। अगर पाँच मीटर का व्यक्ति है, है ना, पाँच फीट सात इंच, पाँच फीट दो इंच का व्यक्ति, तो छवि भी उतनी ही बनेगी। अवतल दर्पण के मामले में वस्तु की स्थिति के आधार पर छवि, जैसे वस्तु को कहाँ पर रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, आभासी, वास्तविक, उल्टी, सीधी, बड़ी, छोटी हो सकती है। किसकी बात कर रही हूँ मैं, अवतल दर्पण की, जिसमें छह सिचुएशंस यहाँ पर क्रिएट होती है। लेकिन उत्तल दर्पण के केस में क्या होता है, दो ही सिचुएशन बनती है। उत्तल दर्पण के मामले में वस्तु की स्थिति के बावजूद बनने वाली छवि हमेशा आभासी, सीधी और वस्तु से ऑलवेज छोटी आपको मिलेगी। किसमें, उत्तल दर्पण में। तभी तो गाड़ियों के पीछे जो कांच लगते हैं साइड मिरर, उसमें उत्तल दर्पण आपका लगता है, है ना, क्योंकि हमेशा छोटी इमेज आपको मिलेगी, वस्तु चाहे आपसे कितनी भी दूर हो या आपके कितनी भी पास हो, मतलब ऑब्जेक्ट के कितने भी पास हो। चलिए अब एमसीक्यूज स्टार्ट होते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर, इसका आंसर करिएगा एक बार से। अब एमसीक्यूज स्टार्ट कर देते हैं अपन। यस, पढ़िए इसको और आंसर करिए। समतल दर्पण मतलब प्लेन मिरर होता है, अवतल मतलब कॉन्केव मिरर होता है, ठीक है, और उत्तल मतलब कॉन्वेक्स मिरर।
आया क्या? बूझो और पहेली को उनके शिक्षक ने एक एक दर्पण दिखाया, मतलब पूरा क्वेश्चन दर्पण वाला है। अब वो अवतल, समतल और उत्तल तीनों में से कोई भी एक हो सकता है। तो बूझो को अपनी छवि सीधी और उसी आकार की लगी। छवि सीधी उसी आकार की कब बनती है? समतल दर्पण में बनती है, है ना। जबकि पहेली को अपनी छवि सीधी और आकार में छोटी लगी, मतलब उसको ऐसा लग रहा है कि मैं हूँ तो बड़ी बट मैं इतनी छोटी क्यों दिख रही हूँ। तो बूझो और पहेली के पास रिस्पेक्टिवली कौन से दर्पण है? तो बूझो के पास तो समतल है, ये तो मुझे पता चल गया। सेम साइज केवल आगे पीछे करने पर दर्पण को आगे भी करेगा पीछे भी करेगा, तो सेम ही साइज प्राप्त हो रही है, मतलब समतल है। समतल कहाँ पर लिखा हुआ है? ए और सी के अंदर लिखा हुआ है, ठीक है। अब पहेली का दर्पण कौन सा है? पहेली के पास कौन सा होगा? क्योंकि अब हमने देख लिया कि पहेली कैसी दिख रही है, पहेली छोटी दिख रही है। और छोटी कब दिखती है, वो कौन से दर्पण में दिखेगी, उत्तल में क्या अवतल में? हमेशा उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब होता है वो कैसा प्राप्त होता है? वस्तु से छोटा। चाहे वो उस उत्तल दर्पण को आगे करे, पीछे शिफ्ट करे, अपने मुंह से आगे लेकर जाए, पीछे लेकर जाए, हमेशा के हमेशा पहेली छोटी दिखेगी। तो समतल दर्पण और उत्तल दर्पण अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप सोचो अवतल में भी तो होता है, अवतल दर्पण में भी तो वस्तु छोटी दिखती है, बट अगर वो उसमें ना शर्त देनी पड़ती, इसको पहेली के लिए क्या बोलना पड़ता, शर्त देनी पड़ती, वो कंडीशन देता कि पहेली ने मिरर को खुद से बहुत दूर रखा हुआ है या खुद से बहुत पास रखा हुआ है, तो उसको ऐसी इमेज प्राप्त हुई। इसने बोला है कि वो क्या कर रहे हैं, आगे पीछे कर रहे हैं, आगे पीछे करने से पहेली खुद को छोटा देख पा रही है, तो हमेशा छोटा प्रतिबिंब उत्तल दर्पण के अंदर बनता है, ठीक है। Question one clear. Now question number two, वास्तविक छवि बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? मान लो मुझे क्या चाहिए, वास्तविक छवि यहाँ पर चाहिए, तो मैं किस चीज़ का प्रयोग यहाँ पर करूँगी? क्या आंसर करेक्ट होगा? अवतल दर्पण का, समतल दर्पण का, उत्तल दर्पण का, या अवतल और उत्तल दोनों दर्पण से मैं वास्तविक छवि यहाँ पर, रियल इमेजेस यहाँ पर प्राप्त कर सकती हूँ। क्या आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा? केवल अवतल दर्पण से, क्योंकि अभी जस्ट पढ़कर आए हो कि उत्तल दर्पण हमेशा प्रतिबिंब आभासी छोटा और जो है हम लोग बोलते हैं ना कि हमेशा वर्चुअल इमेज जो है हम लोगों को प्राप्त होती है, आभासी वस्तु से छोटा यहाँ पर प्राप्त होता है। तो अगर वास्तविक छवि प्राप्त करनी है तो आप अवतल दर्पण का प्रयोग कर लो। पांच अलग-अलग सिचुएशंस होगी जिसमें से चार में तो एटलीस्ट आपको जो है रियल इमेज यहाँ पर मिल जाएगी, है ना। समतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण सदैव किसी वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनाते हैं। वास्तविक छवियां वे छवियां होती है जो प्रकाश किरणों के वास्तविक प्रतिच्छेदन से बनती है और स्क्रीन पर प्राप्त की जा सकती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, यदि किसी वस्तु के समतल दर्पण के सामने 0.5 मीटर की दूरी पर रखा जाए तो वस्तु और दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब के बीच की दूरी कितनी होगी? कुछ समझ आया क्या कहने की कोशिश कर रहा है क्वेश्चन यहाँ पर? देखो मैं एक डायग्राम बनाने की कोशिश कर रही हूँ, आप इसको समझना।
ये मैं खड़ी हूँ, ठीक है, या आप खड़े हो, चलो ठीक है आप खड़े हो मान लेते हैं। ये मेरा दर्पण है, है ना, इसको आप ऐसे थोड़ा सा थ्री डी में इमेजिन करें कि ये दर्पण है, ठीक है, और आपका जो प्रतिबिंब है यहाँ कहीं बन रहा है, ठीक है, ये आपका प्रतिबिंब यही हो जो आप यहाँ पर हो, आपका प्रतिबिंब यहाँ पर प्राप्त हो रहा है। तो अभी यहाँ की और यहाँ के बीच की जो दूरी है वो कितनी दे रखी है, 0.5 दे रखी है, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी कितनी हो जाएगी, 0.5 हो जाएगी। 0.5 और 0.5 कितना होता है, 1.0 होता है, यानी कि 1 मीटर आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपके और मिरर के बीच की दूरी कितनी है, 0.5 है, और जो प्रतिबिंब बना है वो भी कितनी दूरी पर बना है, 0.5 मीटर की दूरी पर बना है। तो पा-, पॉइंट पाँच और पॉइंट पाँच कितना हो जाएगा, 1 मीटर हो जाएगा। तो जो इसने पूछा है मेन जो है ये लास्ट वाली लाइन है, तो वस्तु और दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, वस्तु मतलब आप और आपका जो प्रतिबिंब है इसके बीच की दूरी कितनी हो गई, 1 मीटर की हो गई। अगर ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता था कि वस्तु और दर्पण के बीच की दूरी कितनी है, तो ये 0.5 दे रखी है। अगर ये ऐसे पूछता कि प्रतिबिंब और दर्पण के बीच की दूरी कितनी है, तो प्रतिबिंब और दर्पण के बीच की दूरी 0.5 है। आई थिंक आप इस चीज़ को अब समझ चुके होंगे, है ना। तो 1 मीटर अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 को देखना है, आंसर करना है आपको। एक अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, अवतल लेंस और उत्तल लेंस। देखो ये आ ही गया क्वेश्चन, मैंने आपको बोला ही था कि इन चारों चीज़ों से ही आपके क्वेश्चन बनेंगे। आपके सामने चार चीज़ें रखी हुई है और आपको ये पूछ रखा है कि किसी वस्तु की विस्तृत छवि प्राप्त करने के लिए आप इनमें से किसी एक प्रकार का उपयोग कर सकते हैं। चलिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 4, आपको समझ में आया। चार चीज़ें हमको दे रखी है, दो दर्पण है और दो लेंस है, कॉन्वेक्स और कॉन्केव मिरर और लेंस अपन को दे रखे है। अगर मुझे किसी भी वस्तु का, ये मान लो एक वस्तु और मुझे इसका इतना बड़ा प्रतिबिंब चाहिए या फिर कोई भी एक ऑब्जेक्ट है उसको मुझे बड़े रूप में चाहिए, तो मैं इन चारों में से किन किन चीज़ों का प्रयोग कर सकती हूँ। तो अब ध्यान रखो वो चारों टेबल के बारे में स्टार्टिंग से बताती हूँ। सबसे पहले अगर मैं कॉन्वेक्स, सबसे पहले क्या पढ़ा था अपन ने, लेंस पढ़े थे, राइट। अगर मैं कॉन्वेक्स लेंस की बात करूँ या उत्तल लेंस की बात करूँ, हिंदी में बोलूँ तो उत्तल लेंस या कॉन्वेक्स लेंस की बात करें तो इसमें कितनी सिचुएशंस बन रही थी अपनी, छः सिचुएशन बन रही थी, छः परिस्थितियाँ बन रही थी। तो हमने देखा था जैसे जैसे वस्तु जो है अ, क्या करती है, अपने प्रकाशिक केंद्र के पास आती जाती है, तो प्रतिबिंब का जो साइज़ है वो क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। तो किसी वस्तु की अगर आपको विस्तृत छवि यानी कि वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करना है तो क्या ये उत्तल लेंस के थ्रू हो सकता है, क्या बिल्कुल हो सकता है। तो मेरा एक आंसर तो उत्तल लेंस हो गया। ऑप्शन में देख लो उत्तल लेंस कहाँ कहाँ पर लिखा हुआ है, दो जगह लिखा हुआ है। मतलब मैं इस चीज़ को लेकर श्योर हूँ कि मेरा जो भी आंसर आएगा इन दोनों में से एक होगा, बी और डी में से, ठीक है। ऐसे आप ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हैं अगर एक दो चीज़ें भी आपको ध्यान आ जाती है तो, ठीक है। मान लो चलो आपको उत्तल लेंस का याद नहीं आ रहा है क्योंकि बहुत बड़ी टेबल थी, फिर भी आप आंसर कर लोगे। अब मैं जा रही हूँ किसके पास, अवतल लेंस के पास जाऊंगी। आपको ध्यान होगा अवतल लेंस में केवल दो परिस्थितियां बनती है। जब भी वस्तु को आप अनंत पर रखेंगे तो प्रतिबिंब कैसा बनता है, छोटा, यानी कि डॉट के साइज का बनता है।
जब भी वस्तु को अनंत और प्रकाशिक केंद्र ओ के बीच में आप कहीं पर भी रखेंगे तो प्रतिबिंब हमेशा वस्तु से छोटा बनेगा। अगर वस्तु पाँच सेंटीमीटर की है तो प्रतिबिंब पाँच सेंटीमीटर से कम का ही बनेगा, चार तीन दो एक या ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर का भी बनेगा। डिपेंड करता है कि वस्तु को इन दोनों के बीच में कहाँ पर रखा गया है। ठीक है, मतलब मेरे को ये चीज़ तो समझ में आ गई कि अवतल लेंस से वस्तु का प्रतिबिंब हमेशा क्या होगा, छोटा बनेगा, और मुझे बड़ा चाहिए तो मेरा कभी भी अवतल लेंस आंसर नहीं होगा। जहाँ जहाँ पर भी अवतल लेंस लिखा हुआ है वो आपका आंसर गलत हो जाएगा, है ना। तो अब आप मेरे को ये बताओ कि ये वाली चीज़ तो आपको समझ में आ गई, अवतल लेंस आपका आंसर नहीं हो सकता है। यहाँ पर भी अवतल लेंस लिखा हुआ है, ये भी आपका आंसर नहीं होगा। अब आपके क्या बच रहे हैं, यहाँ से दो ऑप्शन बच रहे हैं, और जैसे अगर आपको उत्तल लेंस का ध्यान है तो अभी आपका आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी। और अगर ये दोनों चीज़ें भी समझ में नहीं आ रही है कि आपको याद नहीं आ रहा अवतल लेंस और उत्तल लेंस का, तो मैं जाऊंगी उत्तल दर्पण के पास। तीसरे नंबर पर मैंने आपको कॉन्वेक्स मिरर उत्तल दर्पण बनाया था। उत्तल दर्पण में भी दो सिचुएशन होती है कि जब भी वस्तु को अनंत और प्रकाशिक केंद्र ओ के बीच में कहीं पर भी रखेंगे प्रतिबिंब हमेशा छोटा बनता है, वस्तु से छोटा आभासी और सीधा बनता है। और इन्फिनिटी पर ही वस्तु को रखा तो डॉट साइज का प्रतिबिंब बनेगा और वो भी आभासी और सीधा बनेगा। ठीक है, डॉट साइज का प्रतिबिंब बनेगा। तो मेरे को ये बताओ कि क्या इसमें उत्तल दर्पण काम करेगा क्या नहीं? उत्तल दर्पण भी काम नहीं करेगा और अवतल दर्पण भी काम नहीं करेगा, ये भी चीज़ मैंने देख ली। ठीक है, सॉरी अवतल दर्पण तो अपना काम करेगा। अभी अपन इसका डायग्राम देख लेते हैं, अभी क्या क्या सिलेक्ट किया था अपन ने उसके बारे में देख लेते हैं। कौन कौन सी चीज़ अपनी काम नहीं कर रही है। हम लोगों ने उत्तल लेंस से स्टार्ट किया था तो हमने देखा कि उत्तल लेंस काम करेगा, उसमें तीन बार ऐसा होगा कि प्रतिबिंब बनेगा, है ना। हमने देखा कि अवतल लेंस काम नहीं करेगा तो मैं इसको कट कर दूं, अवतल लेंस काम नहीं करेगा तो ये दो मेरे गलत हो गए। ठीक है, और यहाँ पर क्या लिखा है इसने, उत्तल दर्पण लिखा है तो ये भी काम नहीं करेगा। बाकी एक लास्ट वाली टेबल और समझ लो, इससे और क्लियर हो जाएगा। किसकी बात कर रहा है, अवतल दर्पण की। तो अवतल दर्पण में प्रतिबिंब वस्तु के बराबर भी बनता है, सेम साइज का भी बनता है और बहुत छोटा भी बनता है। बड़ा हुआ कब बनता है, जब आप वस्तु को वक्रता केंद्र से, वक्रता केंद्र जो होता है अपना सी और प्रकाशिक केंद्र ओ के बीच में कहीं पर भी रखेंगे, चाहे इसमें फोकस पर रखो या इन दोनों के बीच में आप वस्तु को कहीं पर भी रखोगे, प्रतिबिंब हमेशा वस्तु से बड़ा प्राप्त होगा। तो मैं ये बोल सकती हूँ अवतल दर्पण या उत्तल लेंस के बीच में आप कहीं पर भी वस्तु को रखिए, प्रतिबिंब आपको हमेशा बड़ा मिलेगा। समझ में आया वो चार टेबल पढ़ने का सेंस क्या बना, क्योंकि ये जो सारे क्वेश्चन है उसी पर बेस्ड है। एक क्वेश्चन और देखो, आसमान में इंद्रधनुष देखा जा सकता है जब सूर्य आपके पीछे हो, ऊपर हो, सामने हो, केवल सुबह के समय। तो जब भी सूर्य आपके पीछे होता है तभी आप इंद्रधनुष को यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है, तो क्लियर हो गया आंसर। सूर्य हमेशा आपके पीछे होना चाहिए, हवा में नमी यहाँ पर होना चाहिए तभी आप देख पाओगे, क्योंकि वो बारिश की बूंदों से ही बनता है। एक और, और क्वेश्चन देखो, एक सीधी और बड़ी छवि किसके द्वारा बनाई जा सकती है? अभी तो अपन ने देखा था कि हमको चाहिए बड़ा प्रतिबिंब, विस्तृत प्रतिबिंब। ठीक है, तो विस्तृत प्रतिबिंब कहाँ पर प्राप्त होता है, यहाँ से आपको आंसर मिलेगा। विस्तृत प्रतिबिंब अभी आपने देखा कि मुझे मिला अवतल दर्पण से और उत्तल लेंस से। ठीक है, क्या लिखा मैंने यहाँ पर, प्रतिबिंब याद करो अभी जो जस्ट आपने पढ़ा, कहाँ से प्रतिबिंब आपको प्राप्त होगा, अगर मैं इसको यहाँ पर इंग्लिश में आपको देखना है तो सी वी लिख दूँ तो आप समझ जाओगे कॉन्केव मिरर की बात हो रही है और सी एक्स लिखा मतलब कॉन्वेक्स लेंस की बात हो रही। इन दोनों से मुझे बड़ा प्रतिबिंब मिलेगा। इसने क्या बोला है, लेकिन हमको सीधा भी चाहिए, तो हाँ कॉन्केव मिरर जो है इसमें सीधा प्रतिबिंब बनता है और इसमें भी क्या होता है, सीधा प्रतिबिंब बनता है, दोनों में ही मिल जाएगा। तो हम लोग ये क्या बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो है किसके थ्रू हमको एक सीधी और बड़ी छवि यहाँ पर मिलेगी, तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि अवतल दर्पण जो है सीधी देगा और बड़ी छवि यहाँ पर देगा, ठीक है। लेकिन उत्तल लेंस का आंसर अभी करेक्ट क्यों नहीं हुआ, क्योंकि इसमें जितने भी प्रतिबिंब बनते हैं वो बनते हैं वास्तविक और उल्टे, ठीक है, वास्तविक और उल्टे प्रतिबिंब यहाँ पर बनते हैं और हमको चाहिए सीधी और बड़ी छवि, तो सीधी और बड़ी छवि यहाँ पर कौन दे सकता है, अवतल दर्पण यहाँ पर दे सकता है। और कौन सा लेंस यहाँ पर दे सकता है, लेंस की बात करूँ तो उत्तल लेंस भी यहाँ पर दे देगा। लेकिन अगर आप ऑप्शन की बात करें तो केवल एक उत्तल दर्पण, केवल एक अवतल दर्पण, केवल एक समतल दर्पण, उत्तल और अवतल दर्पण दोनों, तो उत्तल दर्पण तो अगर मैं बात करूँ तो ये तो नहीं दे पाएगा। चलिए अगर कोई कंफ्यूजन है तो एक बार मैं आपको टेबल की तरफ लेकर चलती हूँ, आप एक बार टेबल भी देख लीजिए। वन सेकेंड, देखो ये रही आपके सामने टेबल। हमको पूछा है सीधी और बड़ी छवि, और मैंने किसके बारे में बोला, उत्तल लेंस के बारे में, ठीक है। सीधी और बड़ी छवि कहाँ पर मिलेगी, लेकिन ये जो प्रतिबिंब है आभासी और सीधा है, लेकिन बड़ा तो है, ठीक है। तो एक तो अपना आंसर हो जाएगा आभासी और सीधा के लिए उत्तल लेंस, जो कि हमारे ऑप्शन में था नहीं, ठीक है। उसके बाद हमने एक और, और आंसर यहाँ पर किया था दर्पण का, ये रहा, ठीक है। आभासी और सीधी छवि आपको प्राप्त करनी है तो ये यहाँ पर प्राप्त हो जाएगी आपको, है ना, कि जब आप वस्तु को यहाँ पर रखेंगे तो दर्पण के पीछे बड़ा हुआ प्रतिबिंब आभासी और सीधा आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा, है ना। वही फोकस और पोल के बीच में, आप जो ध्रुव के बीच में जहाँ पर भी वस्तु को रखेंगे तो आभासी और सीधा प्रतिबिंब आपको मिल जाएगा। किसके लिए, कॉन्केव मिरर के लिए, अवतल दर्पण के लिए, ठीक है। तो आंसर आपका क्या हो गया, अवतल दर्पण के द्वारा ही बड़ा और सीधा प्रतिबिंब यहाँ पर बनाया जा सकता है, ठीक है। अब देखो इसमें कुछ और क्वेश्चंस भी बचे हुए हैं, वो सारे क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट करवा दूंगी। तब तक आप क्या करिएगा, ये जो चारों टेबल हैं इनको एक बार अच्छे से रिवाइज कर लेना, क्योंकि इसके आगे के जो क्वेश्चंस हैं अगर आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं तो सारे क्वेश्चन इसी टाइप के हैं कि चार लेंस, दो दर्पण, दो लेंस आपको दे रखे हैं। कब आपको उल्टा मिलेगा, कब आपको सीधा मिलेगा, कब आपको आभासी मिलेगा, कब आपको बिंदु आकार का मिलेगा, यही क्वेश्चन है सारे। जितने भी वर्ड्स आपने सीखे हैं ना, वर्चुअल, इरेक्टेड, जितने भी वर्ड सीखे उन वर्ड से आपको एक एक क्वेश्चन और चारों में कंपैरिजन पूछा जाता है, ठीक है। इसका मैंने एक थ्योरी सेशन भी बनाया है, इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व करने की ट्रिक भी बताई है, तो ज़रूर से आप साइंस सेशन में जाइएगा और वो जो वीडियो है वो सेशन जो है उनको विजिट कर लीजिएगा, ठीक है। सो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, इसके आगे के क्वेश्चन और बचे हुए चार चैप्टर जो है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट करेंगे। Okay, thank you everyone, thank you for joining this session. Session कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा।